संसद में जारी स्पेशल सेशन के बीच कांग्रेस के झूठ से एक नया विवाद खड़ा हो गया है। कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि नई संसद के उद्घाटन के दौरान सांसदों को संविधान की जो कॉपी बांटी गई, उसमें छपी प्रस्तावना से secular और socialist शब्द हटा दिए गए हैं। इसके जवाब में सरकार ने कहा है कि संविधान की कॉपी में मूल संविधान की प्रस्तावना शामिल की गई है, जिससे secular और socialist शब्द नहीं थे। दरअसल संविधान की प्रस्तावना में ये दोनों शब्द 1976 में 22वें संशोधन के जरिए शामिल किए गए थे। पर आपको बता दें कि Adhir Ranjan Chowdhury ने पूरे देश से यह झूठ बोला है कि सरकार ने जो संविधान की कॉपी दी है उसमें से ये दोनों शब्द हटा दिए गए हैं, जबकि सच यह है कि संविधान की प्रस्तावना को Adhir Ranjan Chowdhury ने ही खुद पार्लियामेंट के पहले सेशन में उठाकर पढ़ा भी था और बाहर आते ही Adhir Ranjan Chowdhury ने पूरी बात मीडिया के सामने नहीं बताई और सिर्फ इतना बताया कि संविधान में यह दोनों शब्द हटा दिए गए। आप वीडियो देखिए, इस वीडियो में साफ-साफ सुनाई पड़ रहा है कि Adhir Ranjan Chowdhury ने सरकार के द्वारा दी गई कॉपी की ही प्रस्तावना पढ़ी है, जिसमें चौधरी जी ने देश की जनता से बाहर आते ही झूठ बोला है।
आज हमें जो नया संविधान दिए गए, जिस संविधान को हाथ में लेकर अंदर घुसे, उस संविधान को प्रियम्बल में secular socialist ये बात, ये शब्द नहीं है।
Sir, the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, secular, socialist, democratic republic and to secure to all its citizens justice. Justice for what?
अब आपको बता दें कि संविधान की जो कॉपी सरकार ने सांसदों को दी है, उसमें पहले पन्ने पर संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद और secular शब्द है, जबकि दूसरे पन्ने पर यह दोनों शब्द गायब है। अभी तक सरकार की तरफ से कोई स्पष्टीकरण नहीं आया है कि यह क्यों किया गया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने संविधान की प्रस्तावना को संविधान का ही हिस्सा माना है। अगर संविधान की प्रस्तावना में कोई भी छेड़छाड़ होता है तो वह संशोधन से ही हो सकता है। पर Adhir Ranjan Chowdhury ने संसद से बाहर मीडिया के सामने आकर सिर्फ और सिर्फ अपने हिस्से की बात कही, जिससे उन्हें राजनीतिक फायदा मिल सके। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को शेयर जरूर करें और आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।